अभी चल रहे हैं फेस्टिवल सीज़न। ऐसे में फेस्टिवल सीज़न में हमारे घरों में एक चीज़ कंपलसरी है, जो हर फेस्टिवल, हर पार्टी फ़ंक्शन में घरों में बनते हैं, वो है पूरियाँ। तो हर बार आप एक ही तरह के पूरियाँ खाए होंगे, आलू पूरी खाए होंगे, बहुत तरह की पूरियाँ बनती है, लेकिन आज जो पूरी बनेगी वो बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही हेल्दी रहेंगे। साथ में इतनी ही क्रिस्पी रहेंगे कि पूरियाँ बना करके आप घंटों तक रख दीजिएगा तो ये सॉफ्ट नहीं होंगे और फुले फुले क्रिस्पी पूरियाँ इसी तरह से आपकी बनी रहेगी। तो इस जन्माष्टमी हो या कोई भी फेस्टिवल हो, एक बार इस पूरी का जो रेसिपी आप ट्राई कीजिएगा तो इसका फ़ैन हो जाइएगा। बार बार आप अपने घरों में इसी तरह की पूरियाँ बनाना पसंद कीजिएगा। और ये इतनी हेल्दी है, विटामिन ए से भरपूर है तो ये पूरियाँ आपको खाने में जितनी ही टेम्पटिंग दिखने में है, उतनी ही लजीज ये खाने में लगता है। बनाना बहुत ईजी है और इसकी टेस्ट फ्लेवर इतनी बढ़िया है कि आप किसी भी सब्ज़ी के साथ खाइए, ये पिकल्स के साथ खाइए, दही के साथ खाइए, बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन सभी के साथ में लगता है। तो आज ऐसी ही पूरियाँ की रेसिपी आपके लिए लेकर के आए हैं जो कि मिनटों में बनेंगे, लेकिन खाने वाले इसकी जो रेसिपी है वो belive नहीं कर पाएँगे, इतनी इजी तरीके से बने हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी शेयर करते हैं आप लोग के साथ में आज हम बना करके।
Everyone, welcome back to in my channel. So आज फिर आई हूँ मैं आप लोग के साथ न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं, आप लोग के साथ शेयर करते हैं। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ये लेते हैं beetroot. तो ये beetroot हम 100 ग्राम लिए हैं। इसका बैक पार्ट जो है दोनों साइड का वो हम रिमूव कर देंगे और इसको जो है स्किन जो है वो पील कर लेंगे। तो एक नाइफ से हम इजीली आपका ये पील हो जाएगा। और देखिए ही कितना ही रेड है, बहुत ही हेल्दी होता है। तो ये बच्चों को लिए ऐसे तो रूट beetroot खिलाना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन इसके हेल्प से आप, इस पूरी के हेल्प से आप beetroot बच्चों को इजीली खिला पाइएगा और वो खुशी खुशी खाएंगे, बहुत ही बेहतरीन लगता है। अब इसके हम एक एक टुकड़े कर लिए हैं इस तरह से, और टुकड़े करके मिक्सी के जार में डालेंगे। अब बिना पानी के इसे हम ब्लेंड कर लिए हैं अच्छे से एकदम फाइन। अब हम एक लेंगे छन्नी और छन्नी पर हम सारे ये beetroot का पेस्ट जो है वो डाल देंगे और डाल करके अब इसे अच्छे से निचोड़ करके और इसका जूस जो है वो हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो मलमल के कपड़े से भी कर सकते हैं। और इस तरह से हम निकाल करके सारे जूस हम इकट्ठा कर लेते हैं। इसमें से बहुत सारे जूस निकलते हैं। तो ये हमारा देखिए इजली जो है beetroot का जूस निकल करके रेडी है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हम ek cup लिए हैं गेहूं के आटे, जो रेगुलर आटे हम लोग खाते हैं, और उसका वन बाई फोर्थ लिए हैं suji. suji से आपके जो पूरी है वो बहुत ही क्रिस्प रहेंगे और लंबे टाइप तक क्रिस्प बने रहेंगे। एक चम्मच जीरा और एक चम्मच ajwain लिए हैं फ्लेवर के लिए। साथ में एक चम्मच हम मिक्स हर्ब इसमें डाले हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक। सभी चीज़ों को डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इस पूरी में हेल्दी भी और टेस्टी भी रहेंगे। और इसमें बहुत अच्छे जीरा का जो मिक्सअप का फ्लेवर है, पिज़्ज़ा सीजनिंग भी इसमें डालिएगा तो और भी बेहतरीन इसका टेस्ट आता है। साथ में हम दो चम्मच के तकरीबन हम इसमें ऑयल डाल देंगे थोड़ा सा मोयम के लिए और सभी चीज़ों को डाल करके अच्छे से हमको मिक्स कर लेना है। तो सूजी आप चाहे तो बारीक वाले हो या मोटे वाले, कोई भी आप सूजी डाल सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब सभी चीज़ों को डाल करके मिक्स कर लिए हैं। अब ये जूस हम पहले जो निकाल करके रखे हैं beetroot का, उस जूस को डालेंगे और मिक्स करते हुए एक हम सॉफ्ट डो लगा करके रेडी कर लेंगे। आपका जूस जो है थोड़े से कम पड़ जाए तो उसी बाउल में हम दो तीन चम्मच और पानी ले लेंगे और उसके बाद पानी से भी हम थोड़ा सा इसे मसल मसल के एक सॉफ्ट डो लगाएँगे। तो स्टार्टिंग में आपको जो डो लगाना है वो सॉफ्ट लगाना है, क्योंकि इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। क्यों आप देखिए हमारा ये डो सॉफ्ट डो लग करके रेडी है, लेकिन इतनी सॉफ्ट डो से जो पूरियाँ आपके क्रिस्पी नहीं बनेंगे, लेकिन 10 मिनट इसको हम अभी छोड़ देंगे। इसके बाद क्या है, सूजी जो है वो फूलेगी और सारे पानी जो है मॉइस्चर जो है अब्जॉर्ब कर लेगा। इसके बाद डो जो है ऑटोमेटिक आपका जो डो है वो हार्ड हो जाएगा। हार्ड क्या मीडियम हो जाएगा, जिस तरह की हम पूरियाँ वगैरह बनाते हैं उसी तरह के। अब 10 मिनट रेस्ट करने के बाद देखिए हमारा डो जो है वो एकदम परफेक्टली हो चुका है, नहीं ज़्यादा सॉफ्ट है नहीं ज़्यादा हार्ड है। तो इसी तरह के डो हमको चाहिए परफेक्ट पूरियाँ बनाने के लिए। इसे अच्छे से आपको मसल लेना है। अब थोड़े से सूखे आटे लिए हैं और इस तरह से हम पेड़े काट लेंगे पूरियाँ के लिए। तो आप बड़े छोटे अपने साइज़ के जो छोटे छोटे पेड़े जो है वो मीडियम हम काट लेते हैं। सारे पेड़े काट करके और रेडी पहले कर लेते हैं। उधर हम ऑयल जो है वो हीट होने के लिए रख दिए हैं मीडियम फ्लेम पे। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम सारे पेड़े काट करके रख लेते हैं। और झटपट से देखिए हमारे कितनी ही इसका डो का जो कलर है कितना खूबसूरत आया है। अब हम इसे थोड़े से आटे में डस्ट करेंगे और मीडियम मीडियम साइज़ की पूरियाँ जो है वो बेल करके हम रेडी कर लेंगे। तो पूरियाँ ना ज़्यादा आपको मोटा ना पतला, मीडियम साइज़ का आपको बेलना है। ऊपर से आपको चारों तरफ़ से इक्वली बेलना है और बीच में हल्के से मोटे छोड़ देना है, जिससे आपकी पूरियाँ जो है बहुत अच्छे से खिलेंगे। अगर हम गोलगप्पे वगैरह बनाते हैं तो जिस तरीके से हम बेलते हैं उसी तरीके से आपको पूरियाँ बेलनी चाहिए। अगर किसी भी तरह की पूरियाँ बना रहे हैं तो उसके किनारे जो है पतला और बीच में हल्की सी थिकनेस होने से आपकी पूरियाँ जो है अच्छे से खिलेंगे। अब इतना पूरियाँ हम बेल लिए हैं, अब चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। ऑयल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें से धुआँ निकल रहा है। अब एक एक करके पूरियाँ हम डालेंगे और डाल डाल करके इस तरह से हम पलट लेंगे। और देखिए जैसे ही ऑयल में हम गर्म ऑयल में डाल रहे हैं पूरियाँ कितनी अच्छी खिल रही है, इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो आप बहुत तरह के पूरियाँ ट्राई किए होंगे, लेकिन एक बार ये हेल्दी beetroot वाला अगर पूरियाँ खाइएगा तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, क्योंकि इसमें हम सारे बहुत सारे मसाले और फ्लेवर डाले हैं, उसका टेस्ट बहुत अच्छा इसमें आता है।
आपके पास अगर अवेलेबल है तो फ्रेश कटी हुई धनिया भी एक दो चम्मच अगर डो में डाल दीजिएगा तो और भी बेहतरीन आपके जो टेस्ट आएँगे। लेकिन धनिया के पत्ते डालने से पूरियाँ जो है थोड़ी जल्दी सॉफ्ट होने लगते हैं, इस वजह से हम धनिया के पत्ते को स्किप कर दिए हैं। अब सारी पूरियाँ हम हाई फ्लेम पर इस तरह से फ्राई कर लेते हैं। ये पूरियाँ हमारी रेडी है। देखिए कितनी ही टेम्पटिंग और डिलीशियस हमारे पूरियाँ बन करके रेडी है। अब चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। तो सर्व करने के लिए आप इसे किसी भी तरीके से खा सकते हैं। बहुत इतनी इसमें फ्लेवर है कि आपको कुछ एक्स्ट्रा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप कोई भी सब्ज़ी के साथ में इसे खा सकते हैं। नहीं है तो पिकल्स के साथ में ही सिर्फ इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा लगता है। साथ में हम थोड़े से आलू चने के सब्ज़ी, थोड़े से दही और थोड़ा से आम का अचार इसमें हम सर्व करेंगे। तो ये हमारी गर्मा गर्म पूरियाँ जो है रेडी है। ये तो ये जन्माष्टमी हो या कोई भी फेस्टिवल पर आप एक बार इसकी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इतनी ही बेहतरीन और यूनिक ये पूरी का रेसिपी है। हम हमेशा अपने घरों में ये बनाते हैं, बहुत सबको पसंद आता है। तो आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली के साथ में एंजॉय कीजिए। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे आप लोग के साथ में हम न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।